एवरीवन, आज हम गोभी के पराठे बनाएंगे। गोभी के पराठे इतने ही टेस्टी बने हैं कि पूछिए मत। एक बार ऐसे गोभी के पराठे बना के ज़रूर खाइए। देखिए कितना ही टेस्टी है, पूरा भरा भरा सा है। चलिए देखते हैं कैसे बनता है। अभी हम 250 ग्राम गोभी ले लिए हैं, दो हरी मिर्च, प्याज, अदरक, लहसुन, धनिया की पत्ती और ये हम जीरा पाउडर लिए हैं, अमचूर पाउडर लिए हैं, भुना भुना जीरा पाउडर है। ये चिली जीरा लिए हैं, चिली फ्लेक्स, हल्दी हल्दी पाउडर, नमक, काली मिर्च, धनिया पाउडर और ये गरम मसाला और ये हम चाट मसाला लिए हैं। इस तरह से बनाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। और हींग है और ये मैं सरसों का तेल यूज करती हूँ, ये सरसों का तेल है। अब इसको हम गोभी को कद्दूकस से क्रश कर लेंगे, मोटे वाले से क्रश करेंगे। अभी क्रश हो गया है। अब हम इस हरी मिर्ची को भी स्लिट करके ऐसे चॉप्ड कर लेंगे। प्याज को भी चॉप्ड कर लेंगे। प्याज को थोड़ा छोटा छोटा ही चॉप करेंगे क्योंकि इसमें थोड़ा सा प्याज को हमको सॉफ्ट करना है बस। बहुत ही टेस्टी बनता है। एक बार इस तरह से ये गोभी के पराठे बना के ज़रूर खाएं। देखिए इस तरह छोटा छोटा का जैसे चॉप करना है। और ये अदरक को भी ऐसे क्रश कर लेंगे कद्दूकस से, छोटे वाले से, और लहसुन को भी ऐसे कर लेंगे। आप काट भी सकते हैं और वो कूच के डाल सकते हैं, जो कूट कूट के डालते हैं वैसे भी डाल सकते हैं, पेस्ट भी डाल सकते हैं। आपको जैसे इजी लगे उस तरह से। हमको ऐसे इजी लगता है कद्दूकस से क्रश करके तो मैं डाल देती हूँ। अब इसमें हम दो चम्मच तेल डालेंगे, एक चम्मच जितना आपका गोभी है उसके अकॉर्डिंग। अब जीरा हम डाल दिए हैं, जीरा थोड़ा सा क्रैकल हो गया है, हरी मिर्च डाल दे। अब इसमें प्याज भी डाल देंगे, प्याज को भी थोड़ा सा सॉटे कर लेंगे। इसके बाद अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें डाल दीजिए और गोभी को डाल के मिक्स करें। गोभी को भी डाल के मिक्स करेंगे और इसको मॉइस्ट रहता है ना थोड़ा सा पक जाता है, इसमें थोड़ा सा हींग डालेंगे आधी छोटी चम्मच। अब हल्दी पाउडर भी डाल देंगे और सारे मसाले डाल के अच्छी तरह से गोभी के पानी के साथ में मसाले भी भुन जाते हैं। अब जीरा पाउडर, अमचूर पाउडर भी डाल देंगे और अच्छी तरह से इसको भून लेंगे। लास्ट में कसूरी मेथी डाल के बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। एक बार इस तरह से मेरे रेसिपी से ज़रूर बनाइएगा। अब कटी धनिया की पत्ती ऐड करके उसको भी थोड़ा सा उसका मॉइस्ट डाउन हो जाए धनिया की पत्ती का भी। अब ठंडा कर लेंगे।
जब तक ये ठंडा हो रहा है, तब तक हम आटा लगा लेंगे पराठा बनाने के लिए। अब हम इसी से समझ लीजिए एक कप, डेढ़ कप आटा है। अब अजवाइन डाल के मैं मिक्स कर ली। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के नरम आटा गूँथ लेंगे। रोटी से थोड़ा नरम आटा गूँथना है क्योंकि पराठे बनाना है। अब आटा भी तैयार हो गया है, फिर से चेक कर लिए हैं। अब हम पराठे बना लेंगे। आपको जितना बड़ा छोटा जैसा भी पराठा बनाना है अपना उस तरह का इतना आटा लीजिए हाथ में, इस तरह से करके बना लीजिए। इसके बाद इसमें भरने के लिए स्टफिंग जब करेंगे ना, स्टफ करेंगे ना तो अच्छा रहता है। अब बड़ी सी एकदम रोटी जितनी पतली बनाना चाहते हैं उतना पतली रोटी बना लीजिए। पतली रोटी बना के ऐसे आटा ऐसे हम गेहूँ का आटा लिए हैं ऐसे स्प्रेड करके। अब इसको हम ऐसे रख देंगे। ये जो फिलिंग बनाए हुए हैं गोभी का, अब इसको इस तरह से मोड़ेंगे। इस इस तरह से मोड़ के पराठे जो बनाए हैं ना, इसकी वजह से और भी टेस्ट बढ़ गया है। इस तरह से ही मोड़ देंगे और इजीली बन गया है, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है। अब इसको ऐसे मोड़ के फिर हम आटा स्प्रिंकल करेंगे और इसके बाद ऐसे एक बार लंबा में एक बार ऐसे अच्छे से बेल लेंगे। एक पॉकेट जैसा बन जाता है, एक तरह से समझ लीजिए गोभी पॉकेट पराठा हो गया। इसी तरह से हम सब बना लेंगे। बड़ी बड़ी रोटियां बनाएंगे, इसमें फिलिंग भरेंगे। इस तरह से खूब पतली रोटियां बनाएंगे ना, फिलिंग भरेंगे क्योंकि हमको दूसरी तरफ से फोल्ड करना है ना, तो फोल्ड की तरफ से थोड़ा ज़्यादा हम बेलेंगे ना तो पीछे का मेरा शेप रहेगा। इस तरह से फोल्ड करेंगे, इसलिए मैं दूसरा दिखा रही हूँ कि इस तरह से फोल्ड करके फिर आटा इस पर स्प्रिंकल करके जैसे उसको बनाए उसी तरह से इसको भी बेल के तैयार कर लेंगे। अब वो भी तैयार हो गया। अब मेरे पराठे सब तैयार हो गए हैं। अब मैं सेक लेती हूँ। अब मैं तवा गरम कर लूँगी। तवा गरम हो गया है, पराठे डाल दें। अब पराठे थोड़े नीचे से पक जाएं तो पलट के फिर अपना घी अगर खाते हैं तो घी से, आयल से, बटर से, जो भी है अपना इस तरह से डाल के पूरा अच्छी तरह से लगा देंगे पराठे में, फिर अलट पलट के अलट पलट के पराठे सब पका लेंगे। फूल भी जाता है, बहुत अच्छा फूलता है पराठा। मुझे थोड़ा देखते हुए मटेरियल अंदर का देखते हुए पराठा अच्छा लगता है, तो इसलिए मैं इसी तरह बनाती हूँ और टेस्टी भी लगता है। अब इसी तरह हम सारे पराठे सेक लेंगे एक एक करके। जिसको अच्छा लगे लाइक करें और कमेंट ज़रूर करें, कब बना रहे हैं आप लोग भी बताइए। इस तरह से अलट पलट के सारे पराठे सेक लेंगे। अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और गोभी के पराठे ज़रूर बनाइए। ये तो गोभी के पराठे मैं बटर से ही खा ली थी, बटर से ही बहुत ही टेस्टी लग रहा था। देखिए और पूरा खूब भरा भरा हुआ लग रहा था एकदम पॉकेट वाला। अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching. जय हिंद।